Hello everyone, this is Amit Pandey, welcome to our platform Doubtnut Learn and Fun. तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज की इस क्लास की हम बात करें, आज हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे। history का चैप्टर है जिसका नाम है the making of a global world, भूमंडीकृत विश्व का बनना। तो इस चैप्टर की अगर हम बात करें तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। और इस इस चैप्टर में आपको बस एक चीज करनी है, थोड़ा सा स्टोरीज को ना कनेक्ट करते रहना, है ना। और क्योंकि मैं इस चैप्टर को आपको इको से भी कनेक्ट करवाऊंगा, history तो चली रही है, पॉलिटिकल साइंस मैंने बोला है ना कि जब जितने भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो social science में सबको कनेक्ट करते हुए चला करो, उसके बाद ही आपको चीजें समझ में आएंगी, है ना। तो अगर इस चैप्टर की हम बात करें तो इस चैप्टर को हम इको से कनेक्ट करेंगे, अपना जो इकोनॉमिक्स है उससे कनेक्ट करेंगे। इकोनॉमिक्स का जो चैप्टर है हमारा ग्लोबलाइजेशन एंड इंडियन इकोनॉमी। और एक अच्छी न्यूज़ देता हूँ आपको, शायद आपको पता भी होगी क्योंकि सिलेबस तो बहुत पहले आ चुका है कि पूरा जो चैप्टर है नहीं आ रहा आपके एग्जाम में। आपके एग्जाम में सिर्फ टॉपिक वन से लेके वन पॉइंट थ्री तक आ रहे हैं, जो द प्री मॉडर्न वर्ल्ड से लेके और ये कॉन्क्वेस्ट, ट्रेड और डिसीज करके जो टॉपिक है यहाँ तक ही जो है इस चैप्टर से आएगा, इससे ज़्यादा जो है नहीं पूछा जाएगा। तो ये अच्छी न्यूज़ है आपके लिए, आप सबके लिए। वैसे पूरा चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग सा था अगर आता तो, बट ये वन ट्वेंटी फाइव परसेंट ही आ रहा है चैप्टर, मतलब बहुत छोटा पोर्शन जो है आपका इस चैप्टर का आ रहा है आपके एग्जाम में। तो हम उतना ही पढ़ेंगे, उससे ज़्यादा हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना। So let's start our chapter. तो देखो ये जो बेसिकली बात हो रही है इस चैप्टर में, तो मैं सबसे पहले बोलता हूँ कि चैप्टर के नाम पे जाओ, उसका सार जो होता है, उसकी जो आउटलाइन होती है उसके नाम में छुपी होती है। तो चैप्टर का नाम क्या है? The making of a global world. अच्छा, global world की हम बात करें, global world क्या होता है बेसिकली? भूमंडीकृत इसे बोलते हैं हिंदी में। तो अगर मैं बात करूं पूरे दुनिया की, हमारे पूरे ग्लोब की हम बात करें, पृथ्वी ग्रह की हम बात करें, पूरे पृथ्वी की बात करें, इसमें लोग रह रहे हैं भाई, अलग अलग देश हैं, अलग अलग कॉन्टिनेंट है भाई, है ना, हजारों करोड़ों लोग रह रहे हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि पूरी दुनिया जो है जुड़ी हुई है, किस टर्म में बात कर रहा हूं मैं? मैं आर्थिक रूप से बात कर रहा हूं कि पूरी दुनिया जो है आर्थिक रूप से यानी कि इकोनॉमिकली जो है जुड़ी हुई है। तो इसकी history क्या है, इसकी इसका इतिहास क्या है, वही हम जो है इस चैप्टर में पढ़ेंगे बेसिकली। आज के टाइम पर आप देखते हो, आज के टाइम पर आप फोन चलाते हो, आपके घर में अलग अलग ब्रांड्स के फोन होंगे, एम आई का फोन होगा, सैमसंग का फोन होगा, एप्पल ज्यादा अमीर होगी तो एप्पल का फोन होंगे आपके पास, है ना। इन फोन्स को यूज करते हो। क्या ये जो सारी ब्रांड्स हैं इंडिया की ब्रांड्स हैं? नहीं, इंडिया की ब्रांड्स नहीं है। चाइनीज ब्रांड्स का आप लेते हो, कोरियन ब्रांड्स का लेते हो, जापानीज ब्रांड का लेते हो, आप अमेरिकन ब्रांड्स का लेते हो, लेकिन फिर भी आप यूज कर रहे हो ना, आप भारत के किसी कोने में बैठ के जो है उसको इस्तेमाल कर पा रहे हो, क्योंकि आपके पास में जो है कोई स्टोर होगा, वहां से आप खरीद के लाए होगे। और ऐसी पता नहीं कौन कौन सी चीजें और कौन कौन सी ब्रांड्स की चीजें जो शायद इंडिया की कंपनी है ही नहीं, इंडिया की ब्रांड्स है ही नहीं, उनकी चीजें जो आप यूज कर रहे हो। जैसे सोनी की टीवी होगी आपकी, मतलब मान के चलो सोनी की, सोनी कहाँ की कंपनी है? जापान की कंपनी है। आपके यहाँ पे हुंडई की कार होगी, हुंडई कहाँ की कंपनी है? कोरियन कंपनी है हुंडई। आप यूज कर रहे हो ना। तो इसका मतलब क्या है कि भैया देखो, हमारे देश सबके अलग अलग है, हमारा इंडिया भारत है, चाइना अलग है, सब अलग अलग है, हम अपने, हमें अपने देश से प्यार है। लेकिन अगर हम बात करें ट्रेड की टर्म में, इकोनॉमिक टर्म्स में हम बात करें, तो हमारा, हमारी जो पूरी दुनिया है ना, ये कहीं ना कहीं जुड़ी हुई है, कनेक्टेड है। और इसका क्या इतिहास रहा है, इसका क्या क्या history रही है इसकी, उसकी हम बारे में पढ़ने जा रहे हैं। अच्छा, अगर आप अब थोड़ा सा कनेक्ट करना है यहाँ पे, इको का एक चैप्टर है globalisation and the Indian economy, उसमें भी बेसिकली आप यही पढ़ोगे, लेकिन उसमें क्या पढ़ोगे आप, उसमें पढ़ोगे जो मॉडर्न जो ग्लोबलाइजेशन है, बेसिकली वैश्वीकरण जो है, कि आज के टाइम पर जो है चीजें कनेक्टेड है, आप जो है चौबीस घंटे के अंदर पूरी दुनिया घूम सकते हो, और इसमें जो है टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है। तो उसके बारे में आप पढ़ोगे कि कैसे जो है ग्लोबलाइजेशन एक्सपेंड होता है, कैसे जो है एमएनसीज कंपनी शुरू होती है। लेकिन उस चैप्टर में तो आज प्रेजेंट के बारे में पढ़ोगे ना आप, अगर इस प्रेजेंट की history क्या रही है तो वो हर चीज का कोई ना कोई इतिहास होता है, हर चीज की कोई ना कोई history होती है। तो जो ग्लोबलाइजेशन चैप्टर में आप पढ़ोगे उसकी history क्या है, ये सब शुरू कैसे हुआ है, एमएनसीज कंपनी जो है ये दुनिया भर में ट्रेड करती है, शुरू कैसे हुई, उसके बारे में हम किसमें पढ़ेंगे, उसके बारे में जो है इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। क्या चीजें अभी भी ऐसी चलती है कि और चीजें तीन हजार साल पहले ऐसी चलती थी, मतलब आज के टाइम पर हम दुनिया भर से ट्रेड करते हैं, क्या आज से दो हजार साल पहले, तीन हजार साल पहले भी ऐसा ट्रेड हुआ करता था? बिल्कुल होता था भाई। जो इसके हमें कुछ जो एविडेंसेस मिलते हैं हमें, इवन जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी उसके कुछ हमें एविडेंसेस मिलते हैं कि भाई ट्रेड तो जो अभी अभी जो यूरोप यूरोप है और और भी कई सारी जो कंट्रीज हैं उनका ट्रेड के हमें कुछ प्रूफ्स मिलते हैं कि उनसे भी ट्रेड चला करता था। तो ऐसा नहीं है कि अभी से हम ट्रेड कर रहे हैं एक दूसरे के, जो पूरी दुनिया जो है अभी की जुड़ी हुई नहीं है, ये प्राचीन काल से, मतलब हम एंशिएंट टाइम की हम बात करें उस टाइम से जो है हमारी पूरी दुनिया जो है जुड़ी हुई है। बस उसी के बारे में जो है हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, उसकी history क्या है, आज जो आप फोन चला पा रहे हो, आज जो भी आप टेक्नोलॉजी यूज कर पा रहे हो, क्या history है उसकी। और हाँ, कहीं ना कहीं इस चैप्टर में हम देखेंगे कि टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल होगा, क्योंकि चीजें पहले भी काम करती थी, अब भी काम करती हैं। पहले क्या था, पहले चीजें धीरे काम कर रही थी, पहले यूरोप से इंडिया आने में छह छह महीने लग जाते थे, शिप से आया जाता था। आज जो है आप बारह घंटे के अंदर यूरोप पहुंच सकते हो, बारह से तेरह घंटे के अंदर प्लेन से, शायद उससे भी ज्यादा जल्दी, है ना। तो बस यही चीजें जो हम पढ़ने वाले हैं, the making of a global world. तो ये जो global world जो बना है, इसकी मेकिंग कैसे हुई, कैसा पूरा प्रोसेस हुआ, हर चीज की history होती है, बस उसी के बारे में हम जो है जानने वाले हैं, ठीक है ना। बस कनेक्ट करते रहिएगा चीजों को, चीजें जो है आपको एक एक समझ में आएगी, एक एक चीज समझ में आएगी इस चैप्टर से रिलेटेड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहां पर हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, हम्म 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 हाँ, थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट देख लेते हैं। द प्री मॉडर्न वर्ल्ड, पहला टॉपिक आपका द प्री मॉडर्न वर्ल्ड। अच्छा, प्री मॉडर्न वर्ल्ड मतलब क्या, आज का टाइम, आज की जो आप आधुनिक दुनिया देख रहे हो, मॉडर्न वर्ल्ड जो देख रहे हो, मतलब टेक्नोलॉजी से भरी हुई है दुनिया, है ना। चीजें जो है मिनटों में, सेकंडों में हो जाती हैं, आप किसी से भी बात कर सकते हो, कम्युनिकेशन इतना फास्ट हो गया है। आज का जो मॉडर्न वर्ल्ड है, इससे पहले का जो वर्ल्ड है, उस हमने क्या, उस हमने क्या बोल दिया, उस हमने बोल दिया प्री मॉडर्न वर्ल्ड। उसमें चीजें कैसे काम करती थी, उसमें ट्रेड कैसे हुआ करता था, वो इस टॉपिक में हम समझेंगे, है ना। हम मॉडर्न टाइम की बात नहीं कर रहे, वो तो हम ग्लोबलाइजेशन में पढ़ेंगे। हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं प्री मॉडर्न वर्ल्ड की, मतलब मॉडर्न वर्ल्ड से पहले का जो वर्ल्ड था, पहले की जो दुनिया थी वो कैसी थी, है ना। अब हम पूछते हैं ना अपने दादी बाबा से कि भाई आपके जमाने में लोग कैसे जो चीजें थी वो मैनेज किया करते थे, आज के टाइम पर तो हम इंस्टाग्राम चला लेते हैं, व्हाट्सएप चला लेते हैं, उस टाइम पे टाइम पास करने के लिए क्या करते होंगे, तो वो उन, उनके टाइम वो आपके लिए क्या हो गया, वो आपके लिए प्री मॉडर्न वर्ल्ड है। आज के टाइम पर आप मॉडर्न वर्ल्ड में रह रहे हो, है ना, तो उसी की हम बात करने वाले हैं। तो देखो यहाँ पर, let me select pen, okay चलो।
हाँ, so from from ancient times travellers, traders, priest and pilgrims travelled vast distance for knowledge, opportunities and spiritual fulfilment और टू इसके पर्सिक्यूशन। अब यहाँ पे सुनो, यहाँ पे अगर हम बात करें, अभी एंशिएंट टाइम की बात हो रही है कि एंशिएंट टाइम से क्या हुआ है कि अलग-अलग जो ट्रैवल्स होते हैं, ट्रैवलर्स जो होते हैं ना, मतलब भाई जो घूमने जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह घूमने जाते हैं, आज भी तो जाते हैं ना भाई। आज के टाइम देखो, हम, मैं इस चैप्टर को ना जो मॉडर्न वर्ल्ड जो है और प्री मॉडर्न वर्ल्ड है उसको कंपेयर कराऊंगा और सिमिलैरिटीज बताऊंगा आपको, तभी आप डिफरेंस पता लगा पाओगे, है ना। दो चीजों का डिफरेंस का पता लगा पाते हैं जब उसमें कुछ सिमिलैरिटीज होती है। जैसे हम बात करें एंशिएंट टाइम में, एंशिएंट टाइम में जो ट्रैवलर्स होते थे, ट्रेडर्स, भाई जो व्यापार करने जाते थे, बिजनेस, आज के टाइम पर भी तो जाते हैं भाई। आज के टाइम पर आ, इंडिया का पता नहीं जो ट्रेड है वो पता नहीं किन किन देशों से है, ऑलमोस्ट सारे ही देशों से, चाइना, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, सबसे है हमारा, है ना। तो पहले क्या था, एंशिएंट टाइम में जो ट्रैवलर्स होते थे, घूमने जाते थे उधर, है ना, प्रीस्ट जो पुजारी वगैरह हैं, जो अपने अपने रिलीजन का जो एक होता है ना, एक प्रचार करते हैं बेसिकली, कि एक प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है ना, मतलब जैसा होता है कि एक मैसेज फैलाया जाता है कि हमारे पहले उस टाइम पर क्या था, उस टाइम लोग बहुत ज्यादा रिलीजियस हुआ करते थे, तो वो अपने <clears throat> जो रिलीजियस थिंग्स हैं उनको जो है लोगों तक पहुंचाते हैं, अपनी जो टीचिंग्स हैं, अपने जो आइडियाज हैं वो लोगों तक पहुंचाया करते थे, है ना। तो बहुत सारे प्रीस्ट थे, पिलग्रिम, मतलब जो वहां पर जो पिलग्रिम का मतलब क्या है कि जो तीर्थयात्री वगैरह जो होते हैं जाते हैं, जैसे आ, <clears throat> बात करें जैसे मुस्लिम्स हैं मक्का मदीना जाते हैं, हम हिंदूज की बात करें वैष्णो देवी केदारनाथ वगैरह जाते हैं, ठीक है ना। जैसे हम बात करें ज्यूज की, तो ज्यूज का जो होली प्लेस है वो कहाँ पर है, वो जेरूसलम, वहां पर वो पूजा करने जाते हैं। तो सबके कोई ना कोई होली प्लेसेस होते हैं। तो यहाँ पर पुजारी वगैरह एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, प्रीस्ट जा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह, ट्रेडर्स जा रहे हैं ट्रेड करने के लिए, है ना। और ये बहुत दूर दूर तक जो है डिस्टेंस जो है ट्रैवल करते थे, है ना। और यहाँ पर वो अपनी स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए भी जाते थे। जैसे हम बात करें बौद्ध, बौद्ध जो रिलीजन था भाई, इंडिया में इसका बर्थ होता है और ये कहाँ तक पहुंच जाता है भाई, पूरे पूरे चाइना की हम बात करें, कोरिया की बात करें, जापान की बात करें, इधर पूरे एशिया की हम बात करें ऑलमोस्ट, <coughs> और इधर साइड अगर आप वेस्ट एशिया की बात करेंगे इधर फैल जाता है, इंडोनेशिया वगैरह। बौद्ध धर्म जो है काफी ज्यादा क्या हुआ, फ्लरिश हुआ उस टाइम पर, है ना। तो लोग जो है अपनी स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए भी जो है एक जगह से दूसरी जगह जो है उस टाइम पर जाया करते थे। और यहाँ पर लास्ट देर का है एस्केप पर्सिक्यूशन। अब होता क्या था, पहले युद्ध वगैरह बहुत ज्यादा होते थे, है ना। आप देखोगे ना as compare to present time, अगर आप पास्ट की मैं बात करूं, आज से चार सौ साल, चार सौ, पांच सौ साल पहले, हजार साल पहले की हम बात करें, तो राजा जो है एक दूसरे से लड़ते रहते थे। पहले कोई कंट्री ऐसी चीज नहीं हुआ करती थी, बहुत बड़े बड़े एम्पायर हुआ करते थे, आपस में लड़ते रहते थे, है ना। तो यहाँ पर लोग जान बचाने के लिए, है ना, तो एक जगह से दूसरी जगह भी भागा करते थे। जैसे हम बात करें अपने हमारे जो देश में पारसी रह रहे हैं बेसिकली, है ना, तो वो भी, और हम बात करें इधर ये जो फिलीपीन, फिलीपीन वगैरह जो कंट्रीज है वहां से भागे थे, है ना, क्योंकि क्यों, क्योंकि अपनी जान बचाने के लिए बेसिकली, पर्सिक्यूशन से बचने के लिए, है ना, अपनी जान बचाने के लिए बहुत सारे जो लोग हैं वो भागते हैं। जैसे हम बात करें जो रोहिंग्या मुसलमान जो है, रोहिंग्या मुस्लिम जो है वो हमारे देश में रह रहे हैं, है ना, म्यांमार ने भगा दिया उन्हें। तो भाई ऐसे मतलब चलता रहता है बेसिकली, है ना। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो लोग हैं एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल क्यों करते हैं, तो ये रीजन होते हैं, या तो वो ट्रेड के लिए आ रहे हैं, या तो वो एज अ ट्रेवलर आ रहे हैं, है ना, या तो वो तीर्थ यात्री हैं, है ना, या फिर वो आप बोल सकते हो अपनी स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए आ रहे हैं। जैसे आ, आ, आज के टाइम पे हम बात करें तो बहुत सारे जो यूएस और यूरोप में लोग रहते हैं वो मथुरा में आते हैं, मथुरा वृंदावन में आते हैं, है ना। वो जो इस्कॉन टेम्पल का नाम सुना होगा, इस्कॉन जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम सुना होगा आपने, वहां पे जो है पूजा करने आते हैं, पूजा पाठ करने आते हैं वो, है ना, अपनी स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट के लिए आते हैं। स्टीव जॉब्स की हम बात करें वो भी तो आए थे इंडिया में, तो ऐसे करके आते हैं, ठीक है। तो I hope थोड़ा सा ऐसे आपको कनेक्ट कर, करते हुए जो है आपको चलना है इस चैप्टर में। आगे आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, अब बात हम कर लेते हैं किसके बारे में, सिल्क रूट के बारे में, और ये कैसे पूरी दुनिया से जुड़ी हुई थी। अच्छा, अगर मैं सिल्क रूट की बात करूं, इसे हम हिंदी में बोलते हैं रेशम मार्ग, तो सिल्क रूट बेसिकली कहां से स्टार्ट हुआ था, कहां से ओरिजिनेट कहां से हुआ था, तो ये चाइना से हुआ था। और उस टाइम जो चाइना था और इंडिया थे वो दुनिया की ऑलमोस्ट 60% 70% जो जीडीपी है वो कंट्रीब्यूट करते थे। और चाइना एक पूरे वर्ल्ड का ट्रेड सेंटर हुआ करता था। चाइना की मैं बात करूं, चाइना लाइक रिसोर्सेज से भरा हुआ था, हर एक चीज जो है वहां पर चाइना से बाहर के देशों में जाती थी, स्पेशली यूरोप में, अफ्रीका में, और इंडिया से भी ट्रेड था। तो जो रास्ता चाइना को यूरोप से, अफ्रीका से और इंडिया, इंडिया से और दुनिया के जो अलग-अलग जो देश हैं या फिर जो जगह है, जो अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स हैं, उनको जो कनेक्ट करता था ना, उसको हमने क्या बोल दिया, सिल्क रूट। अब मेन क्वेश्चन ये आता है कि सर, सर ये हम सिल्क रूट ही क्यों बोलते हैं, क्योंकि दिक्कत ये, मतलब हुआ क्या था मैं बता दूं, उसकी स्टोरी ये है कि सिल्क जो है ना वो चाइना से ही ओरिजिनेट हुआ है, चाइना ने ही इसका इन्वेंशन किया था सिल्क का। सिल्क को, सिल्क के बारे में किसी को पता नहीं था। और ये जो टेक्नोलॉजी है ना, मतलब ये जो बनाने का तरीका है सिल्क, ये चाइना ने बहुत सालों तक जो है छुपा के रखा, हाइड करके रखा दुनिया से। और बहुत ज्यादा क्वांटिटी में जो है सिल्क जाया करता था चाइना से दूसरे देशों में। सिल्क से कपड़े बनते हैं ना, बहुत महंगे महंगे कपड़े बनते हैं, और सिल्क की बहुत ज्यादा डिमांड थी। और ये जो टेक्नोलॉजी थी ना सिल्क को बनाने की, क्या तरीका था, इसकी जो रेसिपी थी, है ना, मैं बोलूँ तो, तो वो हर किसी को पता नहीं थी, बहुत सालों तक जो है छुपा के रखा। तो इस रास्ते से ना सिल्क, मतलब सिल्क का, सिल्क के ट्रेड के अलावा और भी ट्रेड हुआ करते थे, लेकिन सिल्क का ट्रेड बहुत होता था, क्योंकि सिल्क, सिल्क में सिर्फ मोनोपोली किसकी थी, चाइना की, है ना। और जब एक जगह से चीज जा रही है, आ रही है, बहुत ज्यादा आ रही है, तो हमने उसी के ऊपर जो है नाम रख दिया उसका, है ना। तो जैसे सिल्क रूट बोला जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ, सिर्फ सिल्क का ही ट्रेड होता था भाई, हर चीज का ट्रेड होता था, क्योंकि यहाँ पर चाइना में ही सिर्फ सिल्क बनती थी उस टाइम पर। तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से इसका नाम जो है सिल्क रूट पड़ गया, क्योंकि चाइना ही सिल्क के लिए बहुत ज्यादा फेमस था बेसिकली, है ना। और इधर से जो है सिल्क का व्यापार हुआ करता था, ट्रेड हुआ करता था, है ना। और हाँ, याद रखना, इसका मतलब ये नहीं है कि सिल्क रूट मतलब तो सिल्क का ही सिर्फ व्यापार होता था, कोई दूसरा व्यापार होता ही नहीं था, और भी कई सारी चीजों के व्यापार होते थे, मेनली सिल्क का होता था, ठीक है। चलिए अब अ, मैंने इसका मतलब तो बता दिया, व्हाट इज दिस, है ना, why is known as silk route, तो मैंने बोल दिया the silk route are good example of the vibrant pre modern trade and culture links between the distant part of the world. अब बेसिकली यहाँ पर बोला जा रहा है सिल्क रूट जो है ना, एक बहुत अच्छा एक उम्दा एग्जाम्पल किसका, एक तो ट्रेड का, लोग जो है ट्रेड किया करते थे, और सिर्फ ट्रेड नहीं होता था भाई, इस रास्ते से कल्चरल एक्सचेंजेस भी हुए हैं, फूड के एक्सचेंजेस भी हुए हैं भाई। और जैसे होता है ना कि जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है ना, तो वो हजारों चीजें अपने साथ में ले जाता है बेटा, बता समझ रहे हो ना आप। जैसे मैं जैसे ट्रेड करने जा रहा हूँ कहीं पे, आप बताओ, है ना, मैं ट्रेड करने जा रहा हूँ मान के चलो साउथ में, और जब मैं ट्रेड करने जा रहा हूँ, बट मैं जुड़ा किससे हूँ, मैं नॉर्थ इंडिया का हूँ, तो नॉर्थ इंडिया के कल्चर से जुड़ा हुआ हूँ ना, साउथ का मेरे को नहीं पता। तो जब मैं जाऊंगा तो साउथ इंडिया का जो कल्चर है, और कल्चर में सब कुछ आ जाता है, मेरा फूड, मेरा पहनावा कैसा है, है ना, मैं पहनता कैसा हूँ, मैं खाता क्या हूँ, तो ये सारी चीजें आ जाती है। तो मैं जब साउथ इंडिया जाऊंगा ट्रेड करने के लिए किसी भी पर्पस के लिए, तो मैं अपने आइडियाज भी तो लेके जाऊंगा, अपना अपना मेरा जो कल्चर है, मेरी जो संस्कृति है वो साथ में लेके जाऊंगा ना। और एंड वाइस वर्सा, कोई साउथ इंडियन अपने देश से आएगा वहां पर तो अपना जो फूड है, अपना जो भी कल्चर है उसको भी तो साथ में लाएगा ना, अपनी जो आइडियाज हैं, समझ रहे हो ना। जैसे आप देखोगे नॉर्थ इंडिया में बहुत सारे साउथ इंडियन रेस्टोरेंट्स होते हैं और साउथ इंडियन बहुत अच्छा भी लगता है भाई हमें, बहुत टेस्टी खाना होता है साउथ इंडियन का, ये जो इडली वाला डोसा वगैरह। तो ये सब क्या है, ये कल्चर का ही तो पार्ट है। तो बेसिकली वही बोला जा रहा है कि सिल्क रूट से ना बहुत सारे एक्सचेंजेस हुए हैं अपार्ट फ्रॉम द ट्रेड. तो यहाँ पर आप देखोगे जो जो कल्चरल लिंक्स जो है, लोग अपनी रिलीजियस टीचिंग्स के लिए आया करते थे, जैसे इस्लाम की हम बात करें और जो क्रिश्चियनिटी की हम बात करें और सिल्क रूट की भी हम बात करें, ये भी दो तरह के थे। एक तो सी रूट था, सी के थ्रू जो आता था, एक था लैंड के थ्रू। तो ये भी दो तरीके के हुआ करते थे। समझ में आ गया। So the name Silk Route pointed to the importance of west bound Chinese silk cargoes along the route. तो वही बात है भाई, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ सिल्क रूट क्यों था इसका नाम, क्योंकि जो वेस्ट है ना, वेस्ट से वेस्ट से काफी ज्यादा ट्रेड था इनका, west Chinese silk cargoes along the route. तो यहाँ पर चाइनीज जो सिल्क है वो जाया करता था। और सिल्क आजादी कहां से हुआ है, सिल्क का जो है यहाँ पर इन्वेंशन ही आप बोल सकते हो चाइना में हुआ है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं देखो यहाँ पे हिस्टोरियंस की। तो historians identified several silk routes over the land and by sea. तो यहाँ पर सिल्क रूट भी दो तरह के थे, एक ओवर द लैंड मतलब जमीन से होते हुए और सी समुद्र से होते हुए। Uniting together vast regions of Asia and linking Asia with Europe and northern Africa. तो बेसिकली यहाँ पर वही है कि जो चाइना कहाँ है, चाइना तो एशिया में आता है, तो चाइना को जो यूरोप से और जो नदर्न अफ्रीका है वहां से जोड़ने का काम किसने किया था, सिल्क रूट ने ही किया था। तो बेसिकली हम प्री मॉडर्न वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, है ना। तो प्री मॉडर्न वर्ल्ड में भी जो है ये जो ट्रेड वगैरह जो थे, है ना, कल्चरल एक्सचेंजेस जो थे ये हुआ करते थे, है ना। चलिए, existed before the Christian era, ये याद रखना भाई, क्रिश्चियन की हम बात करें, क्रिश्चियन एरा मतलब जब जीसस जीसस क्राइस्ट का जो बर्थ नहीं हुआ था ना, उससे पहले का जो है ये यहाँ पर सिल्क रूट चला रहा है, मतलब ये दो सौ तीन सौ बीसी से चल रहा है। जब अलेक्जेंडर ने हम पे अटैक किया था ना, उससे पहले का चल रहा है बेसिकली। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जब जीसस क्राइस्ट का बर्थ नहीं होता उससे पहले का जो है ये सिल्क रूट चला आ रहा है, ठीक है। Chinese pottery, textile and spices from the India and South East Asia return gold and silver. तो यहाँ पर होता क्या था, यहाँ पर चाइनीज जो है और जो इंडियंस हैं ये ट्रेड करते थे, यूरोप यूरोप से ट्रेड करते थे। और यूरोप जो है यहाँ पर पेमेंट कैसे करते थे, पेमेंट करने का तरीका होता है ना कि जैसे मैं कोई चीज ले रहा हूं तो पेमेंट तो करूंगा, आज के टाइम पर हम डिजिटल पेमेंट कर देते हैं, पैसों में कर देते हैं, तो उस टाइम पर पेमेंट कैसे किया करते थे हम, तो गोल्ड और सिल्वर में। तो जैसे वो स्पाइसेस वगैरह लेके जाते थे, फॉर एग्जाम्पल हमारे जो साउथ इंडिया के स्पाइसेस जो थे, मसाले जो थे, वो पूरे वर्ल्ड में फेमस थे। शायद उनका खाना भी डाइजेस्ट नहीं होता अगर हम मसाले नहीं बनाते तो, क्योंकि यूरोप की जो मिट्टी है वो ज़्यादा फर्टाइल नहीं है, तो वहाँ पर हर तरीके की आप जो है फार्मिंग नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जितने भी मसाले हैं, आज आज की बात कर रहा हूँ मैं, प्रेजेंट डे की भी बात कर रहा हूँ, आज के टाइम पर भी जो मसाले जाते हैं यूरोप में वो हमारे देश से ही जाते हैं, हमारी कंट्री से ही जाते हैं, है ना। तो ये मसाले वगैरह जाया करते थे भाई। और अगर मैं बात करूँ चाइना से, चाइना में जो पोइट्री होगी, पोट्री वगैरह, टेक्सटाइल वगैरह हो गई, और हमारे यहाँ पे जो कॉटन के जो क्लॉथ्स हैं और यहाँ पे जो सिल्क है वो जाया करता था बेसिकली कहाँ पर, चाइना में। और वो बदले में पेमेंट किसमें करते थे, गोल्ड और सिल्वर में, क्योंकि वहां पर गोल्ड और सिल्वर बहुत ज्यादा था। समझ में आ गया। चलिए, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। Trade and cultural exchanges always went hand in hand. तो भाई यहाँ पे बात हो रही है ट्रेड और कल्चरल एक्सचेंजेस की, ऑब्वियसली बात है यार, कि ट्रेड और कल्चर जो है, अब जैसे ट्रेड हो रहा है तो <coughs> कल्चरल चीजें भी आएंगी। मैंने बताया ना कि एक, एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो भाई वो ट्रेड के अलावा अपने जो कल्चरल एक्सचेंजेस है वो भी करेगा, ठीक है ना। Christians, missionaries, Muslim preachers and Buddhism, तो ये तीनों रिलीजन की बात हो रही है बेसिकली, है ना। तो यहां पर इंडिया में कैसे आए, चाइना में कैसे आए, तो इसी के थ्रू आए भाई। अब जैसे कोई बाहर के ट्रेडर आ रहा है, वो इनकेस मुस्लिम है, तो अब मुस्लिम जब आएंगे हमारे देश में तो होता है ना, जो एक ह्यूमन नेचर ही ऐसा होता है कि हमें ज्यादा और जानने की क्यूरियोसिटी होती है, तो भाई हम पूछेंगे भाई आपके रिलीजन में क्या क्या होता है, हमारे रिलीजन में ऐसा होता है। तो जैसे आज इंडोनेशिया की बात करें तो इंडो इंडोनेशिया आज एक मुस्लिम कंट्री है, लेकिन एक टाइम पर इंडोनेशिया हिंदुज्म या फिर बुद्धिज्म काफी फ्लरिश हुआ था। आज के टाइम पर मुस्लिम्स हैं वहां पर, लेकिन वो हमारी कल्चर को अभी भी मानते हैं। समझ में आ गया ना। तो वहां पर इंडोनेशिया में मुस्लिम जो रिलीजन था वो कैसे आया, तो वो कहीं ना कहीं वहां के जो ट्रेडर्स थे, अरब के जो ट्रेडर्स थे वो जाया करते थे इंडोनेशिया, और वहां पर जो है वो अपने रिलीजन का प्रचार भी करते थे साथ के साथ ट्रेड के अलावा। तो वहां पर लोगों को काफी अच्छा लगा और लोगों ने उस रिलीजन को एक्सेप्ट कर लिया। तो हर चीज की स्टोरी होती है, हर चीज की जो है history होती है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं फूड, फूड ट्रैवल। अब देखो सुनो, यहां पे बात हो रही है फूड की। अब जैसे मैंने बताया आपको, फिर से कनेक्ट करो, कुछ नहीं करना, सिंपली कनेक्ट करना है आपको। जैसे मैंने बताया कि भाई एक इंसान जब एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है ट्रेड करने या कुछ भी एक्सवाइजेड करने, घूमने जा रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो वो फूड भी तो साथ में ले जाएगा ना। अब ऐसा तो है नहीं कि आप नॉर्थ इंडिया के हो, साउथ इंडिया में जाओगे तो आप देखोगे साउथ इंडिया में क्या खाया जाता है तो उसके हिसाब से अपना फूड ले जाओगे। आप तो जो नॉर्थ इंडिया में खाया जा रहा है वही तो ले जाओगे ना। साउथ इंडिया में जब जाओगे, जब लोग आपसे मिलेंगे, घुलना मिलना होगा, बैठना होगा, जान पहचान होगी, तो वो कहेंगे आपसे यार आप क्या खाते हो, कि भैया हम तो समोसे खा रहे हैं, हम तो ये दही जलेबी खा रहे हैं, है ना, नॉर्थ इंडिया में बहुत खाई जाती है। और आप क्या खा रहे हो भाई, हम तो वाड़ा खा रहे हैं, डोसा खा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, फूड के एक्सचेंजेस होते हैं। फिर आप टेस्ट कराओगे भाई उन्हें समोसा बहुत अच्छा लगा, उनको ये जो दही जलेबी बहुत अच्छी लगी, है ना। अब आप फिर उन्हें रेसिपी दोगे उन्हें कि भाई ऐसे ऐसे बनाया जाता है, और फिर आप उनसे पूछोगे यार ये डोसा कैसे बनाया जाता है, समझ रहे हो ना यहाँ पे। तो कहने का मतलब क्या है, जब एक इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है तो यहाँ पर फूड भी एक्सचेंज होता है, और food is food is also part of culture. भाई आपका जो फूड, आपका खाना पीना, रहन सहन, यही तो आपका पार्ट है ना आपकी संस्कृति का, कि आप किस चीज को फॉलो कर रहे हो। समझ में आ गया। तो यहाँ पर फूड की हम बात कर लेते हैं, और फूड में भी स्पेशली हम स्पैगेटी और पोटैटोज की बात करेंगे। पोटैटो भाई आलू की बात कर रहा हूं मैं, आलू जो आप खाते हो ना, सब्जियों का राजा बोला जाता है, किंग ऑफ ऑल वेजिटेबल्स आलू, है ना। पोटैटो की बात हो रही है यहाँ पर। पोटैटो जैसी कोई चीज होती नहीं थी, और कब हमें पता चला इसके बारे में, जब अमेरिका की खोज हुई, है ना। तो इसकी हम बात कर लेते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है ये। तो देखो, traders and travellers introduce new crops to the land they travel. अब यहाँ पर होता क्या था भाई, यहाँ पर नई नई क्रॉप्स के बारे में पता चलता था। जब यहाँ पर बड़े बड़े जो ट्रेडर्स हुआ करते थे और ट्रैवलर्स हुआ करते थे, जो बहुत लंबी यात्रा तय करते थे, स्पेशली जो ट्रैवलर्स हुआ करते थे यूरोपियंस होते थे, उन्हें भाई अलग ही एडवेंचर रहता था। और आप देखोगे स्पेन के पोर्तुगीज तो बहुत ही आगे थे इसमें, पुर्तगाल, पोर्तुगीज। अब देखोगे अगर इंडिया की खोज भी पोर्तुगीज ने की थी। और अगर मैं बात करूं ये जो आपका इलाका है इंडो चाइना वाला, वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, यहां पर भी सबसे पहले कौन पहुंच गया था एज अ ट्रेडर? पोर्तुगीज। और अगर मैं अमेरिका की बात करूं तो अमेरिका में भी स्पेन और पोर्तुगीज मतलब साथ में गए थे। कोलंबस स्पेन का था और उसके साथ में कुछ उसके पोर्तुगीज के साथ ही भी थे। तो ये पोर्तुगीज हर चीज में आगे रहते थे। और स्पेशली मैं यूरोप की बात करूं तो यूरोपियन जो लोग थे इन्होंने ही हर जितने भी नए नए रास्ते हैं, जितने भी नए नए रूट्स हैं, उसकी जो खोज है, डिस्कवरी जो है, इन्होंने ही की है, ठीक है ना। तो यहां पर हम बात करें कि बड़े बड़े जो ट्रेडर्स थे और ट्रेवलर्स जो थे, वो जब वो जाते थे कहीं भी तो वहां पे उन्हें नई नई क्रॉप्स मिलती थी यार, वो देखते थे, है ना। और यहाँ पर जो एक सबसे अच्छा एग्जांपल दिया गया है नूडल्स का, मतलब नूडल्स कोई क्रॉप नहीं है, खाने वाली चीज है नूडल्स का। ये नूडल्स जो है आज सब खाते हैं यार, सब खाते हैं आज। नूडल्स की हम बात करें, अलग अलग ब्रांड्स ने अपने अपने ब्रांड्स निकाल दिए, आटा नूडल्स वो सब पता नहीं क्या क्या कर देते हैं, वो मार्केटिंग के लिए कुछ भी कर देते हैं, है ना। नूडल्स मतलब नूडल्स, वो मैदा तो होती है, बिना मैदा के नूडल्स बन ही नहीं सकते। तो यहाँ पे नूडल्स की हम बात करें तो यहाँ पर चाइना में इसे नूडल बोला जाता है। और अगर हम बात करें वेस्ट में, वेस्ट की हम बात करें मतलब यूरोपीय जो कंट्री, यहाँ पर इसे स्पैगेटी बोला जाता है। स्पेशली इटली इटली की बात करें हम, इटली की स्पेन की हम बात करें तो यहाँ पर इसको स्पैगेटी जो है बोला जाता है, है ना। और पास्ता इटालियन, इटालियन की बात करें, इटालियन में जो है पास्ता होता है बेसिकली। पास्ता आप खाते हो ना, पास्ता सब लोग खाते हैं pasta, white sauce pasta, red sauce pasta, है ना, अल्फ्रेडो वगैरह कुछ भी बताते हो, मतलब अलग अलग नाम होते हैं इनके। तो इनको जो है पास्ता बोलते हैं इटालियन में, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें। अब बात करें पास्ता, पास्ता जो है वो इटालियन नहीं था बेसिकली। पास्ता कहां से आया था? अरब से आया था। अरब के जो लोग थे वो, तो यहां पर भी लिखा है Arab traders took pasta to fifth century Sicily and an island now in in Italy. तो भाई सिसिली याद करो, सिसिली अगर आपने राइज ऑफ नेशनलिज्म यूरोप पढ़ा होगा तो उसमें सिसिली पढ़ा होगा आपने। एक आइलैंड है कहां पर है? इटली के नीचे जस्ट आप जाओगे बिल्कुल साउथ में, ठीक है ना। अगर आपने पढ़ा होगा, जो जिन बच्चों ने वो चैप्टर पढ़ा है पता होगा। तो यहां पर कुछ अरब के ट्रेडर्स जो थे वो गए थे इटली में, और यहां पर एक आइलैंड है सिसिली करके, यहां पर इन्होंने ये पास्ता को जो है इंट्रोड्यूस करवाया था। हम बोलते हैं ना pasta is Italian dish, Italian dish नहीं है, पास्ता जो है वो अरब की है, और जो स्पैगेटी है वो चाइना की है। स्पैगेटी या फिर नूडल्स बोल लो, कुछ भी बोल लो, है ना। और अलग अलग डिशेज को जो है अलग अलग नामों से जाना भी जाता है। मोमोज की बात करें, मोमोज कहाँ के, तो मोमोज ऐसा बोला जाता है चाइना के, है ना। तो I hope आपको इतनी जो चीजें वो क्लियर हो गई होंगी। <clears throat> अब यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ, मैं क्रॉप्स की बात करता हूँ, है ना। तो यहाँ पर हुआ क्या, 1492 में, 1492 में यहाँ पर कोलंबस जो होते हैं ना, कोलंबस ये स्पेन के होते हैं, अपने कुछ पुर्तगाली या फिर पोर्तुगीज कंपेनियन के साथ जो है निकलते हैं ट्रैवलिंग के लिए। और जब ट्रैवलिंग के लिए निकलते हैं ना ये, तो यहाँ पर इंडिया की खोज के लिए निकलते हैं। मतलब इन्हें इंडिया का एक नया रूट देखना था, क्योंकि आपको पता होना चाहिए इंडिया का जो नॉर्मल रूट था, जो रेड सी और मेडिटेरियन सी से होते हुए जाता था, वहां पर जो टर्क्स थे उनका जो यहाँ पर कंट्रोल हो गया था। आपने सुना होगा ऑटोमन एम्पायर जो था, अब वो वहां पर ट्रेड करने नहीं देते थे। समझ में आया? जैसा थोड़ा सा अगर मैप में बताऊं, मैप में लाया तो नहीं है, कोई बात नहीं, मैं ऐसे आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। तो सुनो यहाँ पर देखो, है ना, देखो ये क्या है, ये मान के चलो ये यूरोप है, है ना, और ये क्या है, ये यहाँ पर अफ्रीका है, ठीक है, और ये यहाँ पर क्या है, चाइना है, ठीक है, और ये यहाँ पर क्या है, एक इंडियन सबकॉन्टिनेंट है, है ना, ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट। तो ट्रेड कैसे होता था बेसिकली, ये क्या है, अरब सी है, है ना, ये इंडियन सी है, है ना, और ये बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या ट्रेड कैसे होता था, ये सुएज कैनाल पड़ती थी बीच में, और ये ऐसे यहाँ पर ये मेडिटेरेनियन सी है और ये रेड सी है, है ना। और ये क्या है पूरा, ये ये पूरा क्या है, ये एशिया है, बट ये कौन सा एशिया है, सेंट्रल एशिया बेसिकली, है ना। यहाँ पर जो है अरब, यहाँ पर अब देखोगे टर्की यहाँ पर आएगा, है ना, ईरान, इराक वगैरह और अरब वगैरह, ये सब इधर ही आते हैं बेसिकली। तो यहाँ पर क्या था, ये जो रूट था ना, ये वाला जो रूट, यहाँ पर किसका कंट्रोल हो गया था, यहाँ पर जो है टर्क्स का, टर्क्स का कंट्रोल हो गया था। और लेकिन ये पूरा जो यूरोप देख रहे हो आप इधर पूरा, ये यहाँ से ट्रेड क्या करता था भाई। अब ट्रेड तो इंडिया से ट्रेड नहीं करोगे मतलब तुम गरीब हो बिल्कुल भाई। इनके, इनका खाना कैसे पचता, इनका खाना डाइजेस्ट कैसे होता जब इंडिया से ट्रेड ही नहीं करते, मसाले कैसे जाते इंडिया से और चाइना से, और ना ही ये लैंड से जा सकते थे और ना ही ये सी के थ्रू जा सकते थे। लैंड और सी दोनों पे कंट्रोल किसका था, टर्क्स का। अब यहां पर प्रॉब्लम ये हुई कि यहां पर जितने भी यूरोपीय देश थे ना, ये इंडिया से ट्रेड नहीं कर पा रहे थे। अब यहां पर उन्होंने प्लान बनाया कि हम इंडिया के एक नए रास्ते की खोज करते हैं, एक नए रास्ते की डिस्कवरी करते हैं। तो एक्सपेडिशन शुरू हो गई थी। और ऐसा नहीं था भाई कोलंबस ने सिर्फ ट्राई किया, फिर वास्को डी गामा ने ट्राई किया, बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया, लेकिन इंडिया की खोज कर किसने पाई, तो वास्को डी गामा ने। लेकिन ऐसे ही उसमें से एक इंसान थे, इनका नाम था क्रिस्ट, ये क्रिस्टोफर कोलंबस। अब ये सोच के निकले थे भाई इंडिया मिल जाएगा, लेकिन गलती से इन्होंने किसकी खोज कर ली, गलती से इन्होंने जो है ये कहाँ पहुंच गए, ये पहुंच गए अमेरिका, है ना। ये था साउथ अमेरिका और ये इधर था नॉर्थ अमेरिका। तो ये पहुंच जाते हैं अमेरिका के कैरेबियन आइलैंड में, और उधर जाते हैं और देखते हैं भाई अमेरिका तो बहुत ज़्यादा फ्लरिश है, बहुत ज़्यादा। अमेरिका में जो लोग थे वो वो एक्चुअली कट ऑफ था उनका, उनका जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से काफ़ी कट ऑफ था। वो बेचारे लाइक वो आदिवासी की तरह रहा करते थे और वो उतना एडवांस नहीं थे। तो ये कहाँ पहुंच जाते हैं भाई, ये जो है यहाँ पर अमेरिका की खोज कर लेते हैं। और जब ये अमेरिका जाते हैं ना तो ये नई नई चीज़ों की डिस्कवरीज करते हैं, और अमेरिका में ही जो है बहुत सारी चीज़ों की डिस्कवरीज हुई और बहुत सारी क्रॉप्स की भी डिस्कवरीज हुई। ये मैं रेज कर रहा हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही इन्होंने क्या किया भाई, जो पोटैटोज आप खा रहे हो ना, आलू, है ना, ये आलू अमेरिका में इनकी खेती हुई हुआ करती थी। अमेरिकन, ये अमेरिकन बेसिकली आप बोल सकते हो अमेरिकन, अमेरिकन क्रॉप है जो आज आलू खाते हो आप, हर घर में आलू खाया जाता है, है ना। सोया, ग्राउंड नट्स भाई, मूंगफली, सर्दियों में तो यार ये वही है ना, गरीबों की बादाम बोले जाते हैं ऐसे तो। मेज हो गया, टमाटोज हो गए, चिलीज, स्वीट पोटैटोज, शकलकंदी जो बोलते हैं हम। तो ये सब जो है कहाँ पे डिस्कवर किए थे कोलंबस ने, अमेरिका में। और ये जब भाई अब जब अपने घर से गए हैं इतनी दूर अमेरिका, तो वापस तो जाएंगे ना। और जब ये वापस गए तो ये वापस जाते हैं ना तो पोटैटो, सोया, ग्राउंड नट, ये सब अपने साथ में ले जाते हैं। और ऐसी क्या हुआ, ऐसी जो जितनी भी ये जो आप देख रहे हो ना क्रॉप्स देख रहे हो, ये आज पूरी दुनिया में खाई जाती है। बिना टमाटर की सब्जी बनती है यार? नहीं बनती, ऑब्वियसली बात नहीं बनती, ठीक है ना। तो European poor began to Began to eat better and live longer with the introduction of the humble potatoes. अब जैसे क्या हुआ, जैसे ही क्रिस्टोफर कोलंबस पोटैटोज लाते हैं यूरोप में, तो यहाँ पर जो गरीब लोग थे, जो मीट को अफोर्ड नहीं कर सकते, जो नॉन वेज अफोर्ड नहीं कर सकते थे, वो पोटैटोज खाना उन्होंने शुरू कर दिया। पोटैटोज खाना शुरू कर दिया, क्यों? क्योंकि पोटैटोज जो थे इनमें ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ता था, और नॉर्मल जो एक सॉइल होती है, ज़्यादा फर्टिलिटी वाले सॉइल चाहिए भी नहीं, नॉर्मल सॉइल में जो ग्रो कर जाते हैं, और इनकी लाइफ भी काफ़ी हेल्दी हो गई, और ये आलू पर इतना डिपेंड हो गए कि आयरलैंड नाम की जगह है, आयरलैंड नाम की, तो आयरलैंड में इनकी जो क्रॉप होती है खराब हो जाती है, बारिश वगैरह नहीं हुई होगी, कुछ भी कारण रहा होगा, तो पोटैटोज की जो क्रॉप जो है खराब हो जाती है, तो वहां पर जो है एक काइंड ऑफ स्टार्विंग जैसी सिचुएशन आ जाती है, वहां पे भुखमरी आ जाती है, और वहां पे बहुत सारे लाखों लोग जो होते हैं मर जाते हैं। क्यों? सिर्फ वो आलू पे बहुत ज्यादा डिपेंड हो चुके थे। तो ये कहानी थी किसकी भाई? ये कहानी थी यहाँ पर काइंड ऑफ ये फूड की कहानी थी, है ना। और यहाँ पे एग्जाम्पल आप जो है लिख सकते हो, आयरिश जैसे बोलते हैं ना, आयरिश फेमन बोलते हैं जैसे, तो लिख सकते हो आप ये, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर हाँ बात भी हुई है, देखो ये पढ़ सकते हो आप, Ireland poorest peasants become so dependent, जो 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 बेसिकली गरीब जो लोग थे ना, है ना, वो ज्यादा डिपेंड थे। क्यों? क्योंकि आलू सस्ते हैं ना, आलू आज के टाइम पर भी सस्ते आते हैं, दस रुपए के दो किलो, इतना जब सीजन चल रहा होता है दस के दो किलो तक मिलते हैं, है ना। तो यहां पर हम बात करें, Ireland poorest peasants became so dependent on the potatoes that when disease destroyed the potatoes, कोई एक बीमारी लगी होगी उस क्रॉप में, तो यहां पर क्या होता है, एटीन फोर्टीज की बात हो रही है, एटीन फोर्टीज में जो यहां पर हजारों लोग जो है यहां पर मर जाते हैं ड्यू टू स्टार्वेशन, मतलब भुखमरी के कारण, ठीक है। I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होगी। चलिए अब बात कर लेते हैं, हाँ अब ये लास्ट टॉपिक बचा है आपका कॉन्क्वेस्ट, डिसीज एंड ट्रेड। अब देखो यहाँ पर हम बात करेंगे किसकी भाई, कॉन्क्वेस्ट का मतलब होता है जब लड़ाई वड़ाई हो रही है, किसी ने किसी जगह को जीत लिया, तो वहां पर क्या होगा, वहां पर भी एक बहुत बड़ा आपको एक, आप बोल सकते हो एक माइग्रेशन देखने को मिलेगा एक जगह से दूसरी का। अब यहाँ पर बात हो रही है डिसीज की। अब देखो डिसीज की जब बात होती है तो भाई मैं ऐसा तो हो ही नहीं सकता मैं कोविड का एग्जाम्पल ना लूँ। तो अभी थोड़े अभी दो साल पहले यार कोविड आया था, और आप हम सबको पता है क्या हुआ, आपकी तो बल्ले बल्ले हो गई थी बोर्ड से आपके, तो <laughs> अगर हम बात करें मतलब आपकी नहीं, जो पहले जो बच्चे पढ़ चुके हैं, जो अभी ट्वेल्थ में होंगे शायद, उनके बोर्ड्स में सबके नाइन्टी से ऊपर आए हैं। आपका तो चलो कोई बात नहीं, आप तो खैर मेहनत कर रहे हो, लेकिन हाँ सबके जा मैं देखता हूँ जिन जो बच्चे बहुत ही एवरेज थे, बहुत ज़्यादा एवरेज थे, वो भी नाइन्टी से ऊपर ले आए थे, सबकी आ गई थी ऑलमोस्ट, क्योंकि सिलेबस जो बिल्कुल रिड्यूस हो गया था, एग्जाम भी हुए नहीं थे, ऐसे बच्चों को पास कर दिया था। अब हुआ क्या भाई, अगर जो कोविड आया था भाई, कोविड जो आया था वो कैसे आया था, सब बोलते हैं चाइना से आया, ऑब्वियसली बात है चाइना से आया है, लेकिन ये पूरी दुनिया में कैसे गया, तो ऑफकोर्स कोई ना कोई तो लेके गया होगा ना, कोई इन्फेक्टेड बंदा चाइना से किसी दूसरे कंट्री में लेके गया होगा, तभी तो फैला है ना ये, तभी तो इतनी स्प्रेड हुई है डिसीज, करोड़ों लोग जो है यहाँ पर इन्फेक्टेड थे, करोड़ों लोग मारे गए हैं यहाँ पर। अगर हम बात करें इस डिसीज की, तो भाई यहां पर हम बात करेंगे किसकी, अमेरिका की, क्योंकि जब मैं मैंने जैसे कि बताया अभी कोलंबस जो है अमेरिका गए, फिर यहाँ पर बहुत सारे जो यूरोपियन पावर्स हैं वो अमेरिका जाने लगे, क्योंकि अमेरिका उस टाइम पे बहुत ज्यादा रिसोर्सेज से फुल एक कंट्री था, कंट्री था ही नहीं वो, अमेरिका एक ऐसा देश है पर कोई क्लेम नहीं करता था। वहां पर लाइक होता है ना बहुत सारे ग्रुप जो होते हैं आदिवासियों के जो ग्रुप्स होते हैं, जो ट्राइबल कम्युनिटीज जो होती हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज वहां रहा करती थी, वहां इतनी कोई स्ट्रॉन्ग पावर नहीं थी और वो काफी पिछड़े लोग थे, लेकिन वहां पर सोर्सेज बहुत ज्यादा थे, तो अलग अलग यूरोपीय लोग जाने लगे। अब उन्हें यूएसए पे जो है कंट्रोल करना था, जैसे इंडिया पे कंट्रोल किया था ना ब्रिटिशर्स ने, वैसे उन्हें यूएसए पे कंट्रोल करना था। तो यूएसए में उन्हें, उन्होंने कोई युद्ध नहीं किया, कोई बैटल नहीं लड़ा। जैसे इंडिया में राजा के बीच में फूट डलवा दी, आपस में लड़ाई करवा दी, डिवाइड एंड रूल वाला गेम खेला। लेकिन यूएसए में इन्होंने क्या किया, यूएसए में इन्होंने जो स्मॉल चिकन पॉक्स जो होता है ना, स्मॉल पॉक्स जो होता है बेसिकली, उसको जो है स्प्रेड करवा दिया, क्योंकि इनके अंदर जो है इम्यूनिटी नहीं थी, उनके लिए काफी नई बीमारी थी। क्योंकि मैंने बताया आपको यूएसए जो था वो कट ऑफ था पूरी दुनिया से, उसे नहीं पता था क्या होता है ये सब चीजें। जैसी बीमारी यहाँ पे आई तो आप देखोगे 50 टू 60% पॉपुलेशन जो होती है नेटिव अमेरिकन की, वो पैरिश हो जाती है, मर जाती है, है ना। और इस तरीके से बहुत ही आसानी से जो यूरोपियंस जो लोग होते हैं वो कब्जा कर लेते हैं कहां पर, अमेरिका में। तो आज के टाइम पर जो अमेरिका आप देखते हो ना, यहाँ पर ज्यादातर जो लोग हैं आपको 85%, 85 टू 90% जो लोग हैं वो यूरोपियंस हैं, वो जो यूरोप से अमेरिका जाके बस गए थे अच्छी अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटीज के चलते, क्योंकि यूरोप में काफी गरीबी थी, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा था, और यहाँ पर रिलीजन के नाम पर बहुत सारे लोगों को मार भी दिया जाता था। तो यहाँ पर बहुत सारे जो लोग हैं काम की तलाश में जो है ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में जाके बस गए। तो आज के टाइम पर आप जो देखते हो मॉडर्न डे ऑस्ट्रेलिया और मॉडर्न डे अमेरिका, यहाँ पर ज्यादातर जो लोग हैं वो यूरोपियंस हैं, ठीक है। चलिए, तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है Europeans sailors found a sea route to Asia and also successfully cross the western ocean to America. Pre modern world shrank greatly. Indian Indian ocean trade यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर, uh, यहाँ पर बात हो रही है कि यूरोपियन जो सेलर्स थे, लाइक कोलंबस की बात कर लो, वास्को दा गामा की बात कर लो, तो उन्होंने एशिया का एक नया रूट ढूंढ लिया। मैंने बताया ना आपको 1498, 1498 में जो है इंडिया की खोज हो गई। कोलंबस तो नहीं कर पाए, लेकिन कोलंबस ने उससे भी बड़ी खोज कर दी अमेरिका की। और नाइनटीन, 1498 में जो है इंडिया की खोज हो जाती है, इंडिया के नए रूट की खोज जाती है, नए रास्ते की खोज हो जाती है, है ना। केप टाउन से होते हुए केप टाउन, ये जो वोडो हो, केप टाउन से होते हुए यहाँ पर ये ऐसे आ जाते हैं, है ना। ये क्या है, ये अफ्रीका है, और इधर नीचे से होते हुए जो है ये कैलीकट के पोर्ट पे जाते हैं। जमोरिन नाम का राजा इनका जो है स्वागत करता है। ऐसे ही जो है आप बोल सकते हो एशिया के नए रूट की भी यहाँ पर खोज हो जाती है। अब यहाँ पे क्या हुआ, अब यहाँ पर इंडिया इंडियन ओशन ट्रेड हो गया। Indian Ocean had known as busting the trade with good people, goods, people, knowledge, customs, water. तो देखो यहाँ पर ये uh, इतना कोई वो नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर बेसिकली बोला जा रहा है, यहाँ पे इंडियन ट्रेड की बात हो रही है, इंडियन ओशन की बात हो रही है। तो यहाँ पर जो है ये जो ट्रेड था, मैंने उसकी बात की थी ना, जो अरब, अरब से बेसिकली अरब ने वो उस पर एक्वायर कर लिया था इंडियन, इंडियन ओशन में, तो इन्हीं का कंट्रोल था। तो यहाँ पर ये हो नहीं पा रहा था बेसिकली। और हाँ, यहाँ पर हम बात करें जब इंडिया से ट्रेड होता था तो साथ के साथ लोग आते थे, गुड्स आते थे, उनकी नॉलेज आती थी, है ना। तो इधर से जो काइंड ऑफ एक एक्सचेंजेस होते थे, कल्चरल एक्सचेंजेस, गुड्स के एक्सचेंजेस होते थे, तो ये सारी चीजों की बात की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। चलिए अमेरिका की बात करें, it vast land and abundant crops and the minerals began to transform the trade and lives everywhere. तो यहाँ पर बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका में भी बहुत सारे लैंड थे, मिनरल्स थे, रिसोर्सेज थे बहुत ज्यादा, तो ये भी क्या हो रहे थे, ट्रांसफॉर्म हो रहे थे भाई, है ना। तो यहाँ पर यूरोप बेसिकली जो मेन सेंटर था ना, वो क्या हो गया था, मेन सेंटर ऑफ ट्रेड का कौन बन चुका था, यूरोप, क्योंकि चाइना ने अपने आप को कट ऑफ कर लिया था बाकी की दुनिया से। और यहाँ पे यूरोप जो है एक मेन, एक होता है ना ट्रेड सेंटर के रूप में जो है यहाँ पर एक इवॉल्व होते हुए दिखाई दे रहा था।
ठीक है, अब आप थोड़ी देर में देखोगे सौ दो सौ सालों में ये कंट्रोल करने लगेंगे, इंडिया गुलाम बन जाएगा, अफ्रीका भी गुलाम बन जाएगा, ऑस्ट्रेलिया को भी बना लेंगे, अमेरिका को भी बना लेंगे, मतलब इन्होंने दुनिया का कोई भी जो देश है वो नहीं छोड़ा, है ना। चलिए तो इसी की बात कर लेते हैं बेसिकली हम। तो देखो यहाँ पर precious metals particularly silver from mines located in present day Peru and Mexico also enhance the यूरोपीय wealth and finance its trade with Asia. तो भाई हमने, हमने बताया था ना, अभी हमने क्या बोला था, अभी हमने क्या बोला, हमने बेसिकली बोला कि यहाँ पर, अ, ये पेमेंट किसमें करते थे, सिल्वर और गोल्ड में। और सिल्वर और गोल्ड कहाँ से आता था, वो भी अमेरिका से ही आता था। बेसिकली अमेरिका जो कॉन्टिनेंट जो इन्होंने डिस्कवर किया था, जिसमें जो पेरू हो गया, मैक्सिको हो गया, यहाँ से जो है सिल्वर गोल्ड और जो प्रेशियस मेटल जो है वो, अ, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से जो है फाइनेंस किया यूरोपियंस को। और यहाँ पे बात हुई <clears throat> legends spread in seventeen, legends spread in seventeen century Europe about South America fabled wealth, many expeditions set off in the search of El Dorado the fabled city of the gold. अब यहाँ पर एक ऐसा वो था, वो था ना, एक कहानी होती है कि अमेरिका में बहुत ज्यादा क्या है, गोल्ड है, है ना, और यहाँ पे एक शहर है अमेरिका में जो जिसकी खोज अभी तक कोई कर नहीं पाया है, जिसका नाम है एल डोराडो, है ना। एल डोराडो आपने सुना होगा, ये जो रॉकी भाई मूवी में भी आपने सुना होगा, है ना, एल डोराडो। तो एल डोराडो बेसिकली एक शहर, एक ऐसा इमेजिनेशन वाला था, इमेजिन, एक काइंड ऑफ इमेजिनेशन थी इसकी, बहुत सारी कहानियां थी इसकी। जैसा आपने देखा होगा वो, काइंड ऑफ जो वन पीस, जो एक एनिमे है वन पीस करके, तो उसमें भी तो वो एक वन पीस का एक जो खजाना है, जो ट्रेजर है, उसके पीछे भाग रहे हैं ना वो लोग, है ना। जैसे अभी नेटफ्लिक्स पे आया हुआ, शायद आपने देखा होगा, मेरे को बहुत अच्छा लगा, उसका एक एनिमे भी है और एक अभी लाइव एक्शन भी आया है। तो, तो उसमें एक, एक है, एक ऐसा शहर है वन पीस करके, वहां पर बहुत सारा वेल्थ है। तो ऐसी एल डोराडो एक जगह बताई जाती है, यहाँ पर बहुत सोना था, तो इसके लिए बहुत सारी एक्सपेडिशंस हुई, यूरोपियंस ने बहुत सारी एक्सपेडिशंस की, शायद ये जगह मिल जाए, सोना मिल जाए हमें, है ना। Precious metals from Peru and Mexico enhance the European wealth. तो यहाँ पर तो ऑलरेडी मैं बोल चुका हूँ कि जो प्रेशियस मेटल्स थे पेरू के और मैक्सिको के, इन्होंने काफी ज्यादा यहाँ पर इनकी वेल्थ को, अ, काफी एक्सपेंड किया, आप बोल सकते हो काफी एनहेंस भी किया, ठीक है। चलिए, Portuguese and Spanish conquest and colonization America, colonization of America not just a result of superior fire power, germs such as the smallpox that they carried on the on their person. अब सुनो यहाँ पर, यहाँ पर वो ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आपको, ये जो पोर्तुगीज थे, स्पेनिश जो थे, इन्होंने अमेरिका को कैसे कॉन्कर किया। बस भाई सिंपल सा उन्होंने क्या किया, स्मॉल पॉक्स फैला दिया। American, America original inhabitants no immunity against these diseases that came from Europe. तो भाई ये जो थे ना अमेरिकन, क्या थे भाई, ये जो अमेरिका के जो नेटिव इनहेबिटेंट्स जो थे, जो आप बोल सकते हो ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स जो थे, वो काफी क्या थे भाई, वो काफी नए थे, मतलब वो जो है इस डिसीज के अगेंस्ट उनके पास इम्यूनिटी नहीं थी, तो इस वजह से वो मर जाते हैं। 50 टू 60% जो नेटिव अमेरिकन की पॉपुलेशन होती है ये सफाई हो जाती है इसकी। और अमेरिका बहुत बड़ा है बेटा, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर हुआ ये कि यहाँ पे यूरोपियंस आके ही बस गए। Smallpox proved a deadly killer paving the way of for way for the conquer, मतलब बिना लड़ाई के जो है उन्होंने लड़ाई जीत लिया अमेरिका से, अमेरिका पे जो है कंट्रोल कर लिया, ठीक है। अच्छा, thousands fled Europe for America, why. अब यहाँ पे बा, बात हो रही है, ये भी मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको कि बहुत हजारों लोग जो थे, हजारों नहीं लाखों लोग जो थे वो यूरोप से अमेरिका चले गए। क्यों चले गए, है ना। So until the nineteen century poverty and hunger were common in Europe. Poverty बहुत ज्यादा थी। कब की बात हो रही है यहाँ पर, नाइनटीन सेंचुरी की बात हो रही है, हम नाइनटीन सेंचुरी में पहुंच चुके हैं। पॉवर्टी बहुत ज्यादा थी यूरोप में, भुखमरी बहुत ज्यादा थी।
लोगों को ऐसे ही मार दिया जाता था और पॉपुलेशन एक तो बढ़ रही थी यहाँ पर, है ना। उसके चलते क्या हुआ भाई, cities were crowded and deadly disease were wide spread, और बीमारियां वगैरह फैल रही थी। सिटीज जो थी बहुत ज्यादा क्राउडेड थी और उस टाइम पे इंडस्ट्रियलाइजेशन भी चल रहा था। और वहां पर हुआ क्या था भाई, यहाँ पर जो लोग हैं, क्योंकि इनके यहाँ पर खेती वेती होती नहीं है, लोग खेती में इतना कमा नहीं रहे थे बेसिकली। मैंने बताया ना कि यूरोप का जो लैंड है इतना ज्यादा फर्टाइल नहीं है, तो जो किसान थे वो अपनी जमीनें खाली खाली छोड़कर जो है शहरों की तरफ बढ़ रहे थे। तो शहर जो थे, सिटीज जो थे वो ओवर क्राउडेड थे। Religious conflicts were common and the religious dissenters were persecuted. Basically जो भी uh, धर्म के खिलाफ कुछ भी बोलता था उसको मार दिया जाता था। और उस टाइम पे मैंने बताया ना कि एक जो रिनेसेंस का पीरियड जो है, मतलब एक गोल्डन पीरियड जो है चल रहा था, साइंस वाइंस में खोज हो रही थी बहुत ज़्यादा भाई, electron, neutron, proton, steam engine और स्पिनिंग स्पिनिंग जेनी मशीन, मतलब कपड़े बनाने वाली जो मशीन थी वो, फ्रिज, बहुत सारी तमाम चीज़ों का जो यहाँ पे इन्वेंशन हो रहा था बेसिकली, है ना। और इस टाइम पर क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस प्रोसिक्यूशंस भी देखने को मिल रहे थे। Started plantation farming sold in Europe market. तो बेसिकली यहाँ पर यहाँ पर ये प्लांटेशन फार्मिंग जो थी, जैसे कॉटन की, शुगर की, मतलब शुगर के मतलब चीनी की, यहाँ पर यूरोप में एक इनका अच्छा खासा मार्केट भी था, ठीक है ना। तो एक मिनट, हाँ, until well into the eighteen century China and India were among the world richest country. अगर हम बात करें एटीन सेंचुरी तक चाइना और इंडिया जो थे दुनिया के सबसे रिचेस्ट कंट्रीज में से एक थी। मैंने बताया ना भाई, आधी से ज्यादा जो जीडीपी थी वो इंडिया और चाइना की कॉन्ट्रीब्यूट, मतलब इंडिया और चाइना दोनों मिलकर कॉन्ट्रीब्यूट करते थे, पूरी दुनिया की जीडीपी की बात कर रहा हूं मैं। However, from the 15th century, China is said to have restricted overseas contact and uh, retreated into a, into the isolation. अब सुनो यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर फिफ्टीन सेंचुरी में यहाँ पर एक बहुत ही मेजर चेंज दिखाई देता है कि चाइना जो होता है, चाइना क्या करता है भाई, अपने आप को जो है रेस्ट्रिक्ट कर लेता है, मतलब बाहरी दुनिया से जो है वो नाता तोड़ देता है कि हमें कोई रिश्ता नहीं रखना यूरोप से किसी से भी, हमारे पास सफिशिएंट रिसोर्सेज हैं और हमें किसी दूसरे की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर अब क्या होता है, यहाँ पर अब जो मेन ट्रेड सेंटर होगा क्या बन जाएगा, यूरोप, यूरोप बन जाएगा। ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, ठीक है ना। So China reduced role and rising importance of the Americas gradually move to the centre of the world trade westward. अब यहाँ पे क्या हुआ, क्योंकि उस टाइम पर अमेरिका जो था उसका उसकी डिस्कवरी हो चुकी थी और एक होता है ना, एक सोने की चिड़िया हाथ में लग चुकी थी अमेरिका नाम की, तो यहाँ पर जो ट्रेड जो होता है वो वेस्ट में, वेस्ट में जो है शिफ्ट हो जाता है, वेस्ट मतलब यूरोप में शिफ्ट हो जाता है। Europe Europe now emerge as the centre of the world trade. और यूरोप जो होता है एक काइंड ऑफ एक पूरी दुनिया का एक ट्रेड जो सेंटर होता है ना, ट्रेड सेंटर, उसमें जो है वो इमर्ज होके आता है, ट्रेड सेंटर इमर्ज हो जाता है यूरोप की हम बात करें। फिर ऐसे ऐसे धीरे धीरे कहानी बढ़ती है। अब आप देखोगे अफ्रीका को भी ऐसे कैप्चर करेंगे, ऑस्ट्रेलिया को भी ऐसे कैप्चर करेंगे, ठीक है। तो ये सारे करके जो है अपने सारे जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, इंडिया को भी ऐसे कैप्चर करेंगे। इंडिया को तो खैर बहुत बाद में होगा, लाइक आप बोलोगे एटीन सेंचुरी में जाते जाते इंडिया को कैप्चर करेंगे, उससे पहले तो मुगल्स थे। तो ऐसे करके क्या होता है, ऐसे करके जो है पूरी दुनिया पे जो है ट्रेड कर लेते हैं, ठीक है। फिर आप धीरे धीरे देखोगे वर्ल्ड वॉर होगा, वर्ल्ड वॉर टू होगा, और ऐसे ऐसे करके जो है यहाँ पर थोड़े से आपको चेंजेस दिखाई देंगे, पावर वैक्यूम्स दिखाई देंगे, पॉलिटिकल सिनेरियो, इकोनॉमिकली सिनेरियो जो है यहाँ पे इकोनॉमिक सिनेरियो जो है पूरा चेंज होते हुए दिखाई देगा। फिर आप देखोगे ट्वेंटी सेंचुरी में अमेरिका जो होगा एक सुपर पावर के रूप में दिखेगा, और ऐसे करके धीरे धीरे करके फिर जो हमारे एशियन कंट्रीज हैं वो अपने आप को आजाद घोषित करेंगे।
फिर यहाँ पे आप देखोगे वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ वगैरह बनेंगे। ये खैर टॉपिक्स आपके में आ ही नहीं रहे हैं, तो पढ़ने से फायदे क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ तक था आपका चैप्टर। तो ये थी हमारी मॉडर्न डे की कहानी और प्री मॉडर्न वर्ल्ड की कहानी। प्री मॉडर्न वर्ल्ड के बारे में जाना है वैसे हमने, मॉडर्न वर्ल्ड की तो बात ही नहीं की हमने, है ना। चलिए, तो कहीं ना कहीं सारे जो चीजें हैं वो कनेक्टेड हैं, और आप ग्लोबलाइजेशन चैप्टर में पढ़ोगे हमारे एक जो मॉडर्न डे ग्लोबलाइजेशन जो है उसके बारे में, ठीक है। चलिए तो एंड करते हैं इस लेक्चर को। आई होप सारी जो चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।